बर्फ के पहाड पर एक भालू और उसके नन्ने बच्चे का ये तिल छूने वाला वीडियो वाइरल हो रहा है नन्ने भालू अपनी मा के पीछे पीछे भर्फ के पहाड पर चड़ रहा है और अचानक फिसल कर वो नीचे पहुच जाता है लेकिन फिर से उपर चड़ता है उपर खड़ी मा बच्चे के पहुचने का इंतिजार करती है लेकिन ये क्या? वो फिर से फिसल कर नीचे गिर गया है मगर नन्य भालू ने बिना रुके फिर से चड़ना शुरू कर दिया हलका रास्ता बतला और फिसलते फिसलते बचा लेकिन इस बार मा के बेहत करीब पहुँच गया है अब तो ये बहुत ही करीब आ गया है लेकिन फिर से मा ने उसे पकटने की कोशिश की और ये इस बार बहुत तेजी से फिसल कर नीचे जा रहा है अब तो ये पहले के मुकाबले और भी नीचे पहुच गया है पूरी बर्फ खत्म होने के बाद यहां जाकर रुगा है लेकिन इतना नीचे गिरने के बाद भी नन्ने ने बिलकुल हार नहीं मानी बिना थके बिना रुके वो फिर से चल पड़ा है इस बार नन्ने भालू ने दिमाग लगाया बर्फ को छोड़कर मिट्टी के रास्ते चड़ना रहा है मा बहुत दूर है लेकिन नन्ने का जोश बिलकुल कम नहीं हुआ वो सी रफतार से चड़ता जा रहा है मा नन्ने भालू का बेश अपनी से इतजार कर लेकिए और आखिरकार नन्ने भालू ने चंग चीत ली फतै कर लिया बर्फ का पहाड और पहुच गया मा के पाड़ लक्ष, संगहर्ष और जीत का ये रुमांचक वीडियो सोशल साइट्स पर तेजी से वायरब हो रहा जाने वाने उद्योग पती आनन्द महिंद्रा ने भी इस वीडियो को प्रेणा दायक बताते हुए ट्वीट किया नन्ने भालू ने सिखाया कि बिना रुके, बिना ठके, संगहर्ष करते जाओ तो कामियाभी जरूर मिले